सभी को नमस्कार। आज हम साथी हाथ बढ़ाना इस गीत के बारे में पढ़ेंगे और इसके प्रश्नोत्तर समझेंगे। तो यह गीत किसको संबोधित है, यानी किसके लिए संबोधन किया गया है? इसमें यह गीत मजदूरों को संबोधित करके लिखा गया है। इस गीत की किन पंक्तियों को तुम अपने आसपास की ज़िंदगी में घटते हुए देख सकते हो? तो साथी हाथ बढ़ाना एक अकेला थक जाएगा, मिलकर बोझ उठाना, साथी हाथ बढ़ाना। हम मेहनत वालों ने जब भी मिलकर कदम बढ़ाया, सागर ने रास्ता छोड़ा, पर्वत ने शीश झुकाया। फौलादी हैं सीने अपने, फौलादी हैं बाहें, हम चाहें तो पैदा कर दें चट्टानों में राहें। अब देखो, उपर्युक्त पंक्तियों को हम अपने आसपास किसी कार्यालय या कंपनी में भी देख सकते हैं। जब हम किसी की हेल्प करते हैं, हाथ बढ़ाते हैं मदद का, तो यह पंक्तियाँ जो हैं वहाँ पर आसपास की हमारी लाइफ में लागू होती हैं। यहाँ देखो, सागर ने रास्ता छोड़ा, पर्वत ने शीश झुकाया। साहिर ने ऐसा क्यों कहा है? साहिर लुधियानवी जी हैं इसके लेखक, बहुत ही शानदार लेखक हैं। तो शाहिर ने इन पंक्तियों को मनुष्य के साहस और हिम्मत का परिणाम दिखाने के लिए कहा। मनुष्य जब मेहनत करना शुरू करता है तो सागर भी अपना रास्ता छोड़ देते हैं और पर्वत भी झुक जाते हैं, यानी बड़े से बड़े मुसीबत भी हल हो जाती हैं। इसी हिम्मत के कारण मनुष्य ने सागर चीर करके पुलों का निर्माण कराया और पहाड़ों पर भी राहें बना दी, रास्ते बना दिए, पहाड़ों पर रास्तों का निर्माण कर दिया। प्रश्न आ जाता है कि गीत में सीने और बाह को फौलादी क्यों कहा है? सीना मनुष्य की मजबूत इच्छा शक्ति को दिखाता है और कार्यों को पूरा करने का साधन हाथ ही है, इसलिए गीत में सीने और बाह को फौलादी कहा गया है। अब आ जाते हैं भाषा की बात पर। भाषा के बात में देखिए, ग्रामर होती है पूरी, ग्रामर को आप समझ सकते हो, बहुत ही आसान है। अगर नहीं समझेंगे तो हमें मुश्किल लगती है। अकेला चना भाड़ नहीं, अगर आपने ग्रामर अच्छे से कर लिया तो कभी भी आप हिंदी में या हिंदी से संबंधित किसी विषय में कम मार्क्स नहीं मिलेंगे आपको। तो ग्रामर आप ज़रूर सीख लीजिएगा। भाषा की बात में हमेशा हम ग्रामर की बात करते हैं। अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ सकता, तो एक और एक मिलकर ग्यारह होते हैं। दोनों कहावतों का अर्थ गीत की किन किन पंक्तियों से मिलता है, ये हमें देखना है और इन कहावतों का अर्थ कहावत कोश में देखकर समझना है। वाक्य के संदर्भ में इनका हमें प्रयोग भी करना है। तो इनका जो है पंक्तियों में जो मिलता है वह साथी हाथ बढ़ाना, एक अकेला थक जाएगा मिलकर बोझ उठाना। ये तो किससे रिलेटेड है? यहाँ अकेला चना से देखो, हम मेहनत वालों ने जब भी मिलकर कदम बढ़ाया है, सागर ने रास्ता छोड़ा। ये जो चीज़ है यहाँ पर लागू होती है। एक और एक मिलकर के ग्यारह होते हैं। तो ये दोनों कहावतें जो हैं दो इन पंक्तियों में लागू होती हैं। इसमें कौन सी? अकेला चना, और इसमें एक और एक मिलकर के ग्यारह होते हैं। यहाँ पर भी देखो फौलादी हैं सीने अपने, फौलादी हैं बाहें। हम चाहें तो यहाँ एक और एक ग्यारह, और एक से में एक आ, मिल तो कतरा बन जाता है दरिया, इसमें भी एक और एक ग्यारह। उसके बाद यहाँ देखो वाक्य में प्रयोग किया है इस सेंटेंस का। ये सभी आप मुझे अगर लिख करके अपना वर्कशीट चेक कराना चाहें तो WhatsApp group का लिंक मैंने दे रखा है, आप मुझे स्क्रीनशॉट वहाँ पर सेंड कर सकते हो। तो उसके बाद देखो यहाँ एक से एक ग्यारह इसका भी प्रयोग किया है कि एकता में ताकत होती है, इस काम को मिलजुल कर किया जाए तो ये संभव है, क्योंकि एक और एक मिलकर के ग्यारह होते हैं। ये हमारा वाक्य में प्रयोग हो गया, यहाँ पर यहाँ सारा हो गया वाक्य में प्रयोग। उसके बाद यहाँ आ जाइए, देखिए कि नीचे हाथ से संबंधित कुछ मुहावरे दिए हैं, इनका अर्थ समझना है और प्रत्येक मुहावरे से हमें वाक्य बनाना है। तो हाथ को हाथ ना सूझना, कई बार हम ये वाक्य प्रयोग भी करते हैं। अंधेरा होना को क्या कहते हैं? हाथ को हाथ ना सूझना। बिजली चली जाने पर कमरे में हाथ से हाथ नहीं सूझ रहा था। ये तीनों भी आप देखो यहाँ पर भी इसी तरह से किया गया है। आप खुद पढ़ करके इसे बोल करके सीखेंगे, इसका अर्थ याद करेंगे तो आपको इन मुहावरों में और कहावतों में कभी भी कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। यहाँ देखो ये भी एक मुहावरा दिया हुआ है। ये थी आज की हमारी चैप्टर सेवन की वर्कशीट, और ये वर्कशीट कंप्लीट करके आप मुझे वहाँ पर व्हाट्सएप में सेंड करना इसका स्क्रीनशॉट।